दोस्तों, इस वीडियो में हम तीन SBI के ऐसे फंड्स को डिस्कस करेंगे जो आज की डेट में सबसे ज्यादा returns दे रहे हैं। यानी अगर आपने इन तीनों फंड्स में से किसी भी फंड में आज से चार पांच साल पहले कुछ पैसा इन्वेस्ट किया होता तो आज की डेट में आपको सबसे ज्यादा returns मिलते, चाहे आपने पैसा SIP की फॉर्म में इन्वेस्ट किया होता, चाहे आपने लमसम फॉर्म में पैसे को इन्वेस्ट किया होता। अब इस वीडियो में हम पूरे केस स्टडी को समझेंगे, लेकिन सबसे पहले एक बार ये देख लेते हैं कि स्टॉक मार्केट और mutual funds में क्या फर्क होता है। देखो, अगर आप अपना कुछ पैसा किसी भी शेयर को परचेज करने में इन्वेस्ट करते हो, जैसे उदाहरण के तौर पे आपने एक शेयर परचेज किया रिलायंस का, तो मान लो आपने उस शेयर को परचेज तो कर लिया, कल को मान लो अगर रिलायंस अच्छा परफॉर्म करेगी, मान लो आपने एक शेयर परचेज किया उदाहरण के तौर पे एक हजार रुपए का एक शेयर परचेज किया, अब कल को मान लो रिलायंस बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है तो आपके एक शेयर की वैल्यू बारह सौ, तेरह सौ, चौदह सौ ऐसे बढ़ती जाएगी। लेकिन अगर मान लो कल को रिलायंस अच्छा परफॉर्म ही नहीं कर रही तो आपके जो शेयर की वैल्यू वो एक हजार रुपए से घट के नौ सौ, आठ सौ, सात सौ रुपए तक चली जाएगी। यानी आपकी जो डिपेंडेंसी, अगर आप शेयर्स परचेज करते हो, यानी जिस भी कंपनी का आप शेयर परचेज कर रहे हो, आपकी पूरी डिपेंडेंसी उसी की परफॉर्मेंस पे आके टिक जाती है। यानी अगर वो कंपनी अच्छा परफॉर्म करेगी तो आपके प्राइस वैल्यू बढ़ती चली जाएगी, लेकिन अगर वो कंपनी बेकार परफॉर्म कर रही है तो उस केस में आपके शेयर प्राइस की वैल्यू घटती चली जाएगी। लेकिन दूसरी तरफ mutual funds की अगर हम बात करें तो mutual fund में जो फंड मैनेजर्स होते हैं, जैसे मान लो आपने mutual fund में एक हजार रुपए इन्वेस्ट किए, ऐसे मान लो लाखों करोड़ों लोग उस फंड में इन्वेस्ट करते होंगे, तो जो भी पैसा इकट्ठा होता है उस फंड मैनेजर के पास, वो कुछ पैसा, जैसे मान लो एक उदाहरण लेके चलते हैं कि आपका जो एक हजार रुपए है, उस एक हजार रुपए में से सौ रुपए वो फंड मैनेजर मान लो बैंकिंग सेक्टर में इन्वेस्ट कर देगा, सौ रुपए उस एक हजार रुपए में से वो इन्वेस्ट कर देगा एग्रीकल्चर सेक्टर में, सौ रुपए इन्वेस्ट कर देगा स्टील सेक्टर में, सौ रुपए इन्वेस्ट कर देगा कोल सेक्टर में, सौ रुपए इन्वेस्ट कर देगा ऑटोमोबाइल सेक्टर में, ऐसे करके जो आपके हजार रुपए हैं वो अलग अलग सेक्टर्स में इन्वेस्ट कर देगा। अब इस केस में मान लो कल को इंडिया का ऑटोमोबाइल सेक्टर अच्छा परफॉर्म नहीं करता, मान लो एकदम बिल्कुल वर्स्ट परफॉर्म कर रहा है, तो इस केस में ऑटोमोबाइल सेक्टर में सिर्फ सौ रुपए हमने इन्वेस्ट किए हजार रुपए में से, ऐसा नहीं है कि मेरा पूरा ही हजार रुपए बर्बाद हो गया। इस केस में मान लो सौ रुपए की वैल्यू घट के पचास रुपए पे चली जाएगी। लेकिन दूसरी तरफ मान लो एग्रीकल्चर सेक्टर बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, इसके प्राइसेस जो है सौ रुपए से बढ़ के डेढ़ सौ रुपए पे चले गए, यानी मुझे ओवरऑल लॉस नहीं होगा। मान लो एक आधा सेक्टर अच्छा परफॉर्म नहीं भी करता तब भी मेरे जो फंड्स है वो डाइवर्सिफाई कर दिए मैंने अलग अलग सेक्टर्स में पैसा इन्वेस्ट करके, तो ये बेनिफिट होता है mutual fund का। अब यहां पर तीनों ही SBI के फंड्स को हम डिस्कस करते हैं कि कैसे कैसे पास्ट में उनकी हिस्ट्री रही है, सारी चीजों को हम एक बार स्टडी करते हैं। सबसे पहला जो SBI का फंड है उसका नाम है SBI technology and opportunity fund. अब यहां पर grow app पर मैंने SBI technology and opportunity fund को ओपन कर लिया है। यहां पर मैं इस पूरे फंड की केस स्टडी देख सकता हूं कि पास्ट से लेकर के आज तक कैसे इस फंड ने परफॉर्म किया है। अगर आपको भी grow app से अपनी इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करनी है, जैसे कि यहां पर आपको दिखाई दे रहा है कि आप अपनी SIP स्टार्ट कर सकते हो मंथली, यानी आपको हर महीने सेम अमाउंट इन्वेस्ट करनी होगी, या फिर आप वन टाइम भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो जैसे कि लमसम। तो सारी इन्वेस्टमेंट आप grow app की मदद से कर सकते हो। grow app का लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। इजीली आप खुद को grow app पर रजिस्टर कर सकते हो और इजीली आप grow app को यूज करना स्टार्ट कर सकते हो। इन सब के अलावा एक चीज मैं यहां पर आपको यह भी ऐड करना चाहूंगा कि काफी सारे लोगों को एक zero balance savings account open करना होता है, तो ऐसे में कोटक महिंद्रा बैंक का जीरो बैलेंस सेविंग्स अकाउंट आज की डेट में बेस्ट है। इसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाई हुई है कि कैसे आप घर बैठे बैठे पांच मिनट में अपना कोटक महिंद्रा बैंक का zero balance savings account open कर सकते हो। Life time free zero balance savings account है। इसके ऊपर डिटेल्ड वीडियो जो मैंने बनाई हुई है उस वीडियो का लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इजीली उस वीडियो को देख के आप अपना zero balance savings account Kotak Mahindra bank में ओपन कर सकते हैं। आप दोबारा लौटते हैं SBI technology and opportunity fund की तरफ। यहां पर आप ध्यान से देखो, अगर मैं इसके तीन साल के एनुअलाइज्ड रिटर्न की बात करूं तो यहां पर इस फंड ने मुझे अट्ठाईस परसेंट का एनुअलाइज्ड रिटर्न दिए तीन साल में। अगर मैं इसके पांच साल के रिकॉर्ड को देखूं तो पांच साल में इसने मुझे चौबीस पॉइंट छियासी परसेंट का एनुअलाइज्ड रिटर्न दिए। जैसे अगर मैं इसकी एनएवी की बात करूं, यानी नेट एसेट वैल्यू की बात करूं, इसका जो एनएवी 2017 में था वो था छियालीस रुपए और आज की डेट में जो इसका एनएवी है वो लगभग चल रहा है एक सौ चालीस रुपए के आसपास, यानी ऑलमोस्ट तीन गुना। यानी अगर आज से पांच साल पहले आपने इसमें कुछ पैसे इन्वेस्ट किया होता तो लगभग ऑलमोस्ट तीन गुना के आसपास आपका पैसा हो चुका होता। यानी इसके एनएवी को हमने डिस्कस किया। उसके बाद नीचे आप इसे चाहे SIP मोड में स्टार्ट करो, चाहे वन टाइम इसमें इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो। रिटर्न कैलकुलेटर को अगर हम एक बार डिस्कस करें, मान लो आपने पांच हजार रुपए की मंथली SIP स्टार्ट की होती आज से पांच साल पहले, तो आपने टोटल अमाउंट इन्वेस्ट की होती तीन लाख रुपए और आज आपका जो पैसा है वो हो गया होता पांच लाख उनसठ हजार, यानी 86.50% का आपको एब्सोल्यूट रिटर्न मिलता। अब ऐसे ही इस केस में मान लो तीन साल पहले आपने पांच हजार रुपए की SIP स्टार्ट की होती, तो तीन साल पहले अगर स्टार्ट की होती तो आज तक आपने टोटल अमाउंट इन्वेस्ट की होती एक लाख अस्सी हजार रुपए और आज आपका पैसा हो चुका होता दो लाख सतासठ हजार रुपए, यानी इस केस में आपका जो पैसा है वो अड़तालीस परसेंट बढ़ गया होता। अब इस फंड की डाइवर्सिफिकेशन की अगर हम बात करें तो इसने अपना इक्कीस परसेंट पैसा इन्वेस्ट किया इंफोसिस लिमिटेड के अंदर, ऐसे ही टीसीएस के अंदर इसने अपना साढ़े ग्यारह परसेंट अपना पैसा इन्वेस्ट किया, ऐसे ही भारती एयरटेल के अंदर इसने अपना दस परसेंट का पैसा इन्वेस्ट किया, माइक्रोसॉफ्ट के अंदर इसने अपना एट पॉइंट फोर परसेंट का पैसा इन्वेस्ट किया, ऐसे ही एचसीएल के अंदर साढ़े सात परसेंट अपना पैसा इसने इन्वेस्ट किया। यानी क्योंकि इस फंड का नाम ही यही है टेक्नोलॉजी एंड अपॉर्चुनिटी फंड, तो इसकी ज्यादातर जो इन्वेस्टमेंट है वो सारी टेक्नोलॉजी कंपनी के अंदर है। यानी जितनी भी लगभग आईटी कंपनी आप कह लो, आईटी कंपनीज कह लो, जो भी सर्विस सेक्टर है, आईटी कंपनी होगी, कम्युनिकेशन हो गया जैसे भारती एयरटेल हो गया, तो इसकी लगभग सारी इन्वेस्टमेंट टेक्नोलॉजी कंपनी के अंदर ही रहेगी। तो यहां पर एक तरह से बहुत ही शानदार फंड है, इसने पास्ट में बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। इक्विटी में इसने लगभग अपना नब्बे परसेंट पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है। ऐसे ही आप टेक्नोलॉजी सेक्टर में देखो तो इकहत्तर पॉइंट परसेंट पैसा इसने टेक्नोलॉजी सेक्टर में इन्वेस्ट किया, सर्विस सेक्टर के अंदर साढ़े चौदह परसेंट इन्वेस्ट किया, कम्युनिकेशन सेक्टर में साढ़े ग्यारह परसेंट इसने अपना पैसा इन्वेस्ट किया। ऐसे ही अगर मैं इसके पीई रेशो को देखूं तो पीई रेशो इसका चल रहा है उनतीस पॉइंट इक्कीस परसेंट, यानी बहुत ज्यादा पीई रेशो चल रहा है। जब पीई रेशो बहुत अच्छा चल रहा होता है तो इससे हम एक तरह से यह भी अंदाजा लगा सकते हैं कि ये जो फंड है ये बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। जब भी फंड अच्छा परफॉर्म करता है तो जनरली देखा जाता है कि उसका पीई रेशो हाई चला जाता है। ठीक है, ये बात हम मानते हैं कि पीई रेशो से हम ये डिटरमाइन नहीं कर सकते कि फंड आगे भी अच्छा परफॉर्म करेगा, बट एक रफ आइडिया जरूर ले सकते हैं कि पीई रेशो अगर बहुत अच्छा चल रहा है तो वो जो फंड की परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है। नीचे अगर हम exit load की बात करें तो इस केस में अगर आप इस SIP में पैसा इन्वेस्ट करते हो और अगर पंद्रह दिन से पहले ही SIP बंद करा देते हो तो उस केस में zero point five zero percent का exit load आपके ऊपर लगेगा। ऐसे ही एक्सपेंस रेशो जो है वो 0.90 परसेंट है। अब ये एक्सपेंस रेशो क्या होती है, जैसे मान लो आपका जो भी पैसा है, यानी मान लो आपने हजार रुपए इन्वेस्ट किया तो हजार का 0.90 परसेंट जो है वो फंड मैनेजर्स अपने पास रख लेंगे अपनी कंपनी के ग्रोथ के लिए, यानी आपका पूरा हजार रुपए इन्वेस्ट नहीं होगा, उसका 0.90 परसेंट ये लोग एज अ कमीशन कह लो या फिर ये लोग ऐसे मान लो कि अपनी कंपनी की ग्रोथ के लिए आपका 0.90 परसेंट जो पैसा है वो अपने पास रख लेंगे। इन सब के अलावा टैक्स इंप्लीमेंटेशन की अगर हम बात करें तो यहां पर आपको 15 परसेंट टैक्स पे करना पड़ेगा अगर आप एक साल से पहले इस SIP को बंद करते हो, और अगर आप एक साल के बाद इस SIP को बंद करते हो तो आपके ऊपर long term capital gain tax, जैसा कि यहां पे लिखा भी गया है एलटीसीजी, ये आपको 10 परसेंट पे करना पड़ेगा अगर आपकी जो टोटल कमाई है वो एक लाख से ज्यादा बैठती है। मिनिमम अमाउंट फॉर SIP की अगर हम बात करें तो पांच सौ रुपए कम से कम आपको इन्वेस्ट करने ही पड़ेंगे, यानी पांच सौ रुपए से आप अपनी SIP स्टार्ट कर सकते हो, यानी फिर हर महीने आप पांच सौ पांच सौ रुपए इस SIP में इन्वेस्ट कर सकते हो, यानी मिनिमम अमाउंट आपको पांच सौ रुपए इन्वेस्ट करना कंपलसरी है। इसके बाद हम अपने दूसरे फंड को एनालाइज करते हैं, SBI small cap fund. अब इसने जो अपना सारा पैसा है, यानी इस फंड मैनेजर ने अपना सारा पैसा स्मॉल कैप कंपनीज में इन्वेस्ट किया है। तीन साल का एनुअलाइज रिटर्न देखें तो उनतीस पॉइंट पिचानवे परसेंट के आसपास ये बैठता है। पांच साल का एनुअलाइज रिटर्न देखें तो उन्नीस पॉइंट तिरालीस परसेंट के आसपास बैठता है। अब नीचे अगर हम इसके कैलकुलेटर को डिस्कस करें कि पांच हजार रुपए की मंथली SIP अगर हमने स्टार्ट की होती तो इस केस में पिछले पांच साल पहले, यानी आज से पांच साल पहले एक SIP स्टार्ट की होती पांच हजार रुपए की, तो उस केस में टोटल इन्वेस्टमेंट मैं आज तक करता तीन लाख रुपए और मुझे जो रिटर्न मिलता वो मिलता पांच लाख आठ हजार तीन सौ चालीस रुपए, यानी SBI technology and opportunity fund से भी ज्यादा। इस केस में अगर मैंने तीन साल पहले इस फंड में इन्वेस्ट किया होता तो उस केस में मैं टोटल इन्वेस्ट आज तक करता एक लाख अस्सी हजार रुपए और मुझे जो रिटर्न मिलता यानी जो टोटल अमाउंट मिलती वो मिलती दो लाख इकहत्तर हजार छह सौ इक्यावन रुपए। नीचे अगर मैं इस फंड की डाइवर्सिफिकेशन की बात करूं तो ये सारी डाइवर्सिफिकेशन स्मॉल कैप कंपनीज में इस फंड ने की हुई है। स्मॉल कैप कंपनी में इन्वेस्ट करने का एक फायदा ये रहता है कि एक पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा होती है कि अगर स्मॉल कैप कंपनीज अच्छा परफॉर्म करेंगी तो बहुत ही ज्यादा हाई रिटर्न्स मिलने के फिर आपको चांसेस रहते हैं। रिस्क भी बहुत ज्यादा होता है और रिटर्न्स भी बहुत ज्यादा होता है, क्योंकि जो स्मॉल कैप कंपनी है वो बर्बाद भी बहुत जल्दी होती है और आबाद भी बहुत जल्दी होती है। तो ऐसे में अगर मान लो आपकी जो स्मॉल कैप कंपनी में जिसमें आपने पैसा इन्वेस्ट किया है, अगर वो स्मॉल कैप कंपनी ग्रो कर गई तो फिर आपके जो returns हैं वो बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल के returns हो जाते हैं। ऐसे में रिस्क फैक्टर भी बहुत है और रिटर्न फैक्टर भी बहुत है। अब इस फंड ने जो इक्विटी में इन्वेस्टमेंट की है वो 90.8 परसेंट की है। उसके बाद अगर हम इसके एक्सपेंस रेशो की बात करें तो ये टेक्नोलॉजी एंड अपॉर्चुनिटी फंड से बहुत कम है, यानी एक्सपेंस रेशो की अगर हम इसकी बात करें तो 0.74 परसेंट का ही एक्सपेंस रेशो है। exit load की बात करें तो यहाँ पर वन परसेंट का exit load है। अगर आप इस SIP को एक साल से पहले बंद कर देते हो, टैक्स इंप्लीमेंटेशन सेम है, अगर पंद्रह परसेंट का आपके ऊपर टैक्स लगेगा अगर आप एक साल से पहले इस SIP को बंद कर देते हो। एक साल के बाद अगर आप SIP बंद करते हो तो उस केस में long term capital gain tax आपके ऊपर लगेगा जो कि 10 परसेंट रहता है। वो तभी लगेगा अगर आपके जो टोटल returns हैं, आपने जो टोटल कमाई करी है, अगर वो एक लाख रुपए से ज्यादा है। इसके बाद इस SIP को भी आप पाँच सौ रुपये मंथली स्टार्ट कर सकते हो, यानी आपको सिर्फ पाँच सौ रुपये ही मिनिमम इन्वेस्टमेंट करनी है और आप अपनी SIP स्टार्ट कर सकते हो। अब इस SBI small cap fund को अगर मैं SBI technology opportunity fund से कंपेयर करूं तो SBI small cap fund के जो returns हैं वो टेक्नोलॉजी अपॉर्चुनिटी फंड के कंपैरेटिवली बहुत ज्यादा है। लेकिन यहां पर एक दिक्कत की बात बस ये है, वैसे ज्यादा दिक्कत की बात भी नहीं है, कि जो स्मॉल कैप कंपनीज है ना, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें रिटर्न फैक्टर तो बहुत ज्यादा है, लेकिन यहां पर रिस्क फैक्टर भी थोड़ा सा रहता है। तो ये आपको डिसाइड करना है, अगर आप कैपेबल हो रिस्क लेने के लिए, यानी आप इजीली रिस्क ले सकते हो, आपको फर्क नहीं पड़ता, तो मैं यहां पर आपको सजेस्ट करूंगा कि फिर आप SBI small cap fund में इन्वेस्ट करो। लेकिन अगर आपको लगता है कि थोड़ा रिस्क तो कम होना चाहिए तो उस केस में फिर SBI technology opportunity fund better है, क्योंकि जो IT companies आज की डेट में चल रही है ना, जैसा कि इन्फोसिस, टीसीएस, इनका जो फ्यूचर है ये ठीक है, ये मतलब एक लगता है कि लॉन्ग टर्म विजन है, अच्छा रिटर्न बहुत ज्यादा दे ना दे, लेकिन एक अच्छा रिटर्न आपको मिल जाएगा। लेकिन स्मॉल कैप का ऐसा है कि आप अगर आज इस फंड में इन्वेस्ट करते हो तो आपको भी नहीं पता कि आपको कितना ज्यादा रिटर्न मिल सकता है, लेकिन रिस्क भी है यहाँ पर। फिर ठीक है, स्मॉल कैप का कुछ भी नहीं पता, एक रिस्क फैक्टर जरूर जुड़ा रहता है। तो रिस्क अगर कैपेबिलिटी है तो स्मॉल कैप में आंख बंद करके इन्वेस्ट करो, अगर रिस्क नहीं लेना चाहते तो फिर उस केस में फिर SBI technology opportunity fund better है। तीसरा फंड है SBI contra direct plan growth. अब इस फंड ने हमें तीन साल का जो टोटल एनुअलाइज्ड रिटर्न दिया है वो दिया है इक्कीस पॉइंट अड़तीस परसेंट का। ऐसे ही पांच साल का अगर हम रिटर्न देखें एनुअलाइज्ड रिटर्न, वो हमें मिलता है चौदह पॉइंट छियालीस परसेंट का। इसी तरह एक बार हम SIP कैलकुलेटर को अगर हम देखें, अगर आपने पांच हजार रुपए की SIP आज से पांच साल पहले स्टार्ट की होती तो टोटल आपने इन्वेस्टमेंट की होती तीन लाख रुपए और आपको जो रिटर्न मिलता वो मिलता है चार लाख सत्तानवे हजार रुपए। ऐसे ही अगर तीन साल पहले आपने इस SIP में पांच हजार रुपए इन्वेस्ट किए होते तो अभी तक तीन सालों में आपने इन्वेस्टमेंट की होती एक लाख अस्सी हजार रुपए और जो आपको रिटर्न मिलता टोटल अमाउंट आपको मिलती दो लाख अस्सी हजार आठ सौ छियासठ रुपए। अगर हम इस फंड के डाइवर्सिफिकेशन की बात करें तो इन्होंने अपना पैसा automobile sector, financial sector, technology यानी एनर्जी सेक्टर, अलग अलग सेक्टर्स में इन्वेस्ट किया हुआ है, यानी एक सिंगल सेक्टर पे ये डिपेंडेंट नहीं है। जैसे कि हमने टेक्नोलॉजी अपॉर्चुनिटी फंड को देखा था, उनकी सारी की सारी जो इन्वेस्टमेंट है वो सिंगल टेक्नोलॉजी सेक्टर में ज्यादा थी। इसी तरह उसके बाद हमने जो सेकंड फंड को डिस्कस किया था उसमें उनकी सारी इन्वेस्टमेंट स्मॉल कैप कंपनी में थी, यानी जो भी स्मॉल कैप कंपनीज हैं वो भी आप कह सकते हो कि उनकी जो इन्वेस्टमेंट थी वो भी सारी डिपेंडेंट थी स्मॉल कैप कंपनीज पे। लेकिन इनकी जो इन्वेस्टमेंट है, अगर हम बात करें SBI कॉन्ट्रा फंड की, तो इनकी जो इन्वेस्टमेंट है इन्होंने अच्छे से डाइवर्सिफाई की है कि अलग अलग सेक्टर्स में इन्वेस्ट किया, ऑटोमोबाइल सेक्टर में किया है, एनर्जी सेक्टर में भी किया है, उस सब के अलावा फाइनेंशियल सेक्टर में भी इन्वेस्ट किया है। तो ये एक अच्छी बात है कि इन्होंने एक चीज के ऊपर डिपेंडेंसी नहीं रखी, लार्ज कैप कंपनीज भी है, मिड कैप कंपनीज भी है और डाइवर्सिफिकेशन भी अच्छी खासी है। अगर हम इसे बाइफर्केट करके समझे तो इनकी इन्वेस्टमेंट आप देखो, फाइनेंशियल सेक्टर में पंद्रह परसेंट, एनर्जी सेक्टर में चौदह परसेंट, ऑटोमोबाइल सेक्टर में साढ़े ग्यारह परसेंट, ऐसे ही कंस्ट्रक्शन सेक्टर में साढ़े आठ परसेंट के आसपास है, सर्विस सेक्टर में सात परसेंट है। तो इन्होंने पूरा का पूरा बाइफर्केट कर दिया अपनी इन्वेस्टमेंट को। यानी यहां पर मैं इस फंड को यह कहूंगा कि रिटर्न्स आप ये मत देखो कि बहुत ज्यादा मिल जाएंगे, ठीक है, लेकिन आपको यहां पर एक चीज मिल रही है कि एटलीस्ट आपका जो रिस्क है वो बहुत ही ज्यादा कम लेवल पे चला जाता है, क्योंकि आपकी जो इन्वेस्टमेंट है, यानी आप खुद सोच के देखो, कल को मान लो ठीक है इंडिया का फाइनेंशियल सेक्टर अच्छा परफॉर्म नहीं करता तो मेरा पंद्रह परसेंट ही तो पैसा बर्बाद होगा ना। ऐसे में मान लो मेरा एनर्जी सेक्टर बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो उस केस में मेरी जो इन्वेस्टमेंट एनर्जी सेक्टर में की गई है साढ़े चौदह परसेंट, क्या पता ये इतनी ज्यादा बढ़ जाए कि जो मेरा लॉस फाइनेंशियल सेक्टर में हुआ है वो उसको ओवरकम कर जाए और बाकी सेक्टर्स भी अच्छा परफॉर्म करें, तो रिस्क बहुत कम हो जाता है। ये एक अच्छा फंड है क्योंकि इन्होंने अपनी इन्वेस्टमेंट अच्छे से डाइवर्सिफाई कर दी है। अगर हम इसके पीई रेशियो को देखें तो ये चल रहा है सिक्सटीन पॉइंट जीरो सेवन। इन सब के अलावा exit load वही रहेगा, यहां पर अगर आप देखो तो वन परसेंट का exit load रहेगा। इसके अलावा एक अच्छी बात इसकी जो नहीं है वो ये है कि इसका एक्सपेंस रेशियो बहुत ज्यादा है। जैसे हमने पीछे दोनों फंड को एनालाइज किया तो उनका एक्सपेंस रेशियो बहुत कम था, लेकिन इसका 1.28% एक्सपेंस रेशियो है, तो यहां पर ये अच्छी चीज नहीं है। एक्सपेंस रेशियो जितना कम हो उसी फंड में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, तो यहां पर बहुत ज्यादा एक्सपेंस रेशियो है। इन सब के अलावा टैक्स इंप्लीमेंटेशन सेम है कि आपके ऊपर 15% का टैक्स लगेगा अगर आप अपनी SIP एक साल से पहले बंद कर देते हो। ऐसे ही long term capital gain tax लगेगा अगर आप अपनी SIP एक साल के बाद बंद करते हो, उस केस में long term capital gain tax लगेगा दस परसेंट का अगर आप एक साल में एक लाख रुपए से ज्यादा पैसा अर्न करते हो। मिनिमम SIP पांच सौ रुपए की यहां पर भी आप स्टार्ट कर सकते हो। तो ये था दोस्तों एक छोटा सा एनालिसिस SBI के तीन बेस्ट फंड का। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी होगी। अभी के लिए this is end of the video. Thanks for listening and thank you all.